तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने instagram की स्टोरी के ऊपर बिना record button को होल्ड करे वीडियो कैसे रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो दोस्तों, अपने instagram की स्टोरी पर बिना बटन को होल्ड करे वीडियो को रिकॉर्ड करने के लिए सबसे पहले तो आप अपने instagram के ऐप को यहाँ से ओपन कर लीजिए। यहाँ से इसको ओपन करने के बाद सिंपली जो है आप ऐड स्टोरी के ऊपर यहाँ पे क्लिक करिए और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको सबसे ऊपर आपका कैमरा यहाँ पे शो हो रहा होगा। आपने सिंपली इसके ऊपर क्लिक करके अपने कैमरे को यहाँ पे ओपन कर लेना है। और अभी हमें यहाँ पे वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए बटन को ऐसे होल्ड करना पड़ेगा, उसके बाद यहाँ पे वीडियो की रिकॉर्डिंग स्टार्ट होगी। और अगर हमने बटन को ऐसे यहाँ पे छोड़ दिया तो हमारी रिकॉर्डिंग भी यहाँ पे बंद हो जाएगी। लेकिन हम चाहते हैं कि हम सिर्फ एक बार टैप करें और रिकॉर्डिंग चलती रहे, तो उसके लिए आपने क्या करना है, जैसे यहाँ पे बैक आऊँगा यहाँ पे और इसको डिस्कार्ड कर देता हूँ। अभी जैसे मैं सिंपली अभी यहाँ पे टच करूँगा तो सिंपली फोटो खींच देगा, वीडियो रिकॉर्डिंग नहीं चलेगी। तो हमें वीडियो रिकॉर्डिंग करनी है, तो उसके लिए आपने क्या करना है, आपको देखिए साइड में यहाँ बहुत सारे ऑप्शन दिख रहे होंगे और नीचे एक एरो सा भी दिख रहा होगा। आपने सिंपली इसके ऊपर यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे देखिए फोर्थ नंबर पे एक ऑप्शन मिलेगा हैंड फ्री। तो आपने सिंपली इसको टच करना है, उसको सिलेक्ट कर लेना है और जैसे इसको सिलेक्ट करेंगे, आप जैसे ही आप जो है record button के ऊपर टैप करेंगे तो आपकी रिकॉर्डिंग लगातार चलती रहेगी, चाहे आप बटन को होल्ड करो चाहे ना करो। तो सिंपली मैं जो है record button के ऊपर ऐसे टैप करता हूं और बस आप देख सकते हैं अभी रिकॉर्डिंग यहाँ पे चल रही है, जबकि मैंने यहाँ पे कुछ भी होल्ड भी नहीं कर रखा है और ऐसी रिकॉर्डिंग चलती रही जब तो मैं उसके ऊपर दोबारा से टैप नहीं करूँगा। तो हमारी जैसे मान लीजिए अभी रिकॉर्डिंग हमारी यहाँ पूरी हो चुकी है और अब मुझे इसको स्टॉप करना है, तो दोबारा से मैं इसके ऊपर यहाँ से यहाँ पे टैप कर दूंगा और बस हमारी रिकॉर्डिंग यहाँ पे स्टॉप हो जाएगी। तो कुछ इस तरीके से जो है आप अपने instagram की स्टोरी के ऊपर बिना record button को होल्ड करे अपनी वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं। और जैसे ही आपकी वीडियो यहाँ पे रिकॉर्ड हो जाएगी तो सिंपली आपने इसको यहाँ पे पोस्ट कर देना है। तो मुझे तो इसको यहाँ पे पोस्ट नहीं करना है, तो सिंपली मैं इसको यहाँ पे डिस्कार्ड कर दूंगा। तो दोस्तों फिर बस आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी और वीडियोस देखने के लिए। Thank you for watching and bye bye.